तो आज हम लोग सिखेंगे कि हम अपना finger strength कैसे बढ़ा है कैसे fingers को flexible करें जिससे आप easily guitar play कर सकते हो आपको पता है कि guitar is all about finger strength and flexibility तो आपके fingers में strength होना चाहिए जिससे आप आराम से guitar play कर सकते हो और उसके लिए कुछ exercises है मैं आपको दूंगा कुछ tips बताऊँगा आराम से सीख लोगे जो beginners है जिन्होंने अभी ही guitar लिया हुआ जिनको कुछ idea नहीं कहां से start करें तो उनके लिए पहला lesson है जो basic lesson है उनका पहला lesson आप आराम से से तीन दिन से लेके एक विक अंदर strumming स्टार्ट कर सकते हैं तो चलिए आसका lesson स्टार्ट करते हैं तो अभी मैं क्या करूँगा पूरा स्टार्टिंग से basic से आपको समझाओंगा कि जब आप guitar लेके आए next आपको क्या करना है पहला tuning कर लो वह आपको आना चाहिए उसको हम प्रैक्टिस करेंगे अपना right hand left hand में कैसे हम लोग guitar strings को play कर सेगे ठीक है तो चलिए पहला part स्टार्ट करते हैं तो अभी सबसे पहले द पर रिस्ट करके रखेंगे ताकि आपका wrist table रहे इससे क्या होगा आप जो lead बजा होगे तो string मीश होने का chances थोड़ा कम जाएगा इससे क्या होगा आपका wrist position में fixed हो जा रहा है उससे आपका efficiency बढ़ जा रहा है इसको air जागा थोड़ा moves जादा होगा कोई-प्र मैं आपको recommend क करूंगा कि आप यहां पर little finger रखो ठीक है उसके बाद क्या करेंगे अभी string पिक करेंगे सबसे अब टॉप string है six string बोलते उसको चार बार पिक करेंगे पिक से like one two three four यहां पर देखने होगी में यहां पर alternate picking कर रहा हूं alternate picking मतलब एक डाउन होगा next up down up इससे नेक्स 15 में आज फ्लोली पिक करना ठीक एफिसे नीचे से उपर आएंगे हम ऐसा alternate picking करना यह धान लगना डाउन अप डाउन अप काफी easy है अब अब क्या कर सकते हो इसको बीना देखे पिक करना अभी अब देखके पिक कर रहे था बीना देखे ट्राय करना string चेंज करना उससे थोड़ा नहीं देखना भी बीना देखे ट्राय करो पहले बहले गलती होगा strings मिस होगा कोई बाद नहीं पस practice करो इसको एक दिन से maximum दो दिन तक practice करो यह आराम सो हो जाए आपका ठीक है यह pattern हो गया next pattern जाएंगे 4-2-4-2 मतलब पहले 4 टाइमस बजाएंगे 1-2-3-4 next बजाएंगे 2 खतम next 4-2-4-2 सेम नीचे सूपर आएंगे 4-2-4-2-4 इसको practice को आपका कितना efficiency develop होता है यह खतम हो गया next exercise करेंगे हम string skip कैसे करेंगे मतलब पहले start करेंगे 6 strings से 2-3-4 skip करके आजएंगे 4th string पर इसको यह बिना देखे practice करो यह सबसे क्या होगा अपका efficiency बढ़ेगा आप बिना देखे string प्ले कर सकते हो ठीक है यह पहला आपका exercise हो कि इसको एक दो दिन practice करो अभी next जाएंगे हम left hand के और देखेंगे उसको कैसे practice करना है अभी हम लग left hand के और देखते हैं उसमें क्या करन करना है I hope कि आप पहला exercise practice कर लिए बीना देखे string change कर पाऊ गया अभी हाँ अभी हम आप ट्राइ करेंगे कि फिरेडी करें एक फ्रेट्स जो में इसको प्रेड्स करना हो इसको प्रेड्र प्रे Repl good वहुश्प थेल्च जोर्स में आपको ध्यान रखना है और पर तींथ कर तो हो यहां से Division soft रिस कि सित्यों करना है तो आपको ढ़्यान जूर्ट इसको बार में प्रेस करना देखो डेचो क्या करूंगा है इसको फिंगर पहला सिंकर के अंदेक्स नेख़ीं पहला इसके ट्रिक है जो फिंगर का स्टेंज बरेगा कि फिंगर्स उठाना नहीं जब आगे जाओगे जो प्रिवेस उठाना नहीं फिर से डेख लेगा वन हो गया त्रिक भी दिखा रहे हूं वन लिटल सिंगर निए रिंग सिंगर थर्ड लिटल सिंगर थोड़ा अभी डिक्सकर्ट होगा आने में आपका यहां तक पहुंचेगा फिर ट्राइक और स्टेच करनें अब सिंगर्स को दिएद्र करो आ जाएगा यह पहला पार्ट यह खत्म हो इसको दस बार बारा बार रिप सब्सक्राइब करने से अब रिस थोड़ा अर्जिस करो देखो कहां पर रखने से आपका लिटल सिंगर पहुंच रहा है स्टारिंग में नहीं पहुंचेगा यह 100 पर सिंगर पहले-पहले काम नहीं करेगा उसे डिसर्टन नहीं होना है वह धिर जले आपका फ्लेक्सिबिल यह सबसे बड़ी गलती इसको नहीं करना ठीक है फिंगर का जो स्टेंथ है जो फ्लेक्सिबिल्टी है वह बढ़ेगा यहां जो ग्याप है ठीक हो मिंटन रहेगा यह खतम होगा अब जब बैक आएंगे जब यहां से 4-3-2-1 जाएंगे तभी क्या करेंगे सभी फिंगर उ फोर्वार्ड बैक लिटल फिंगर भी नहीं आएगा उसको टेंसल मतलो जितने आरे लिटल फिंगर यहां पर यहां पर यहां पर बात नहीं है ट्राय करना कि इसको आगे लिके आने के लिए और एक धियान रख रहा अल्टरेंट पीकिंग जैसे मैंने बताए रब लेकर सब्सक्राइब अब धिरे दरे उसको प्रैक्टिस करो अब इससे स्टार्ट करो थोड़ा टाइम लगया फिर भी आपका हो जाएगा ठीक है फिर से अब देख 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 लिए लेफ्ट हेंड बाला क्या करना है पहला पार्ट हो गया फॉर्वर्ड गया फिंगर्स चारो रहा बैक ट्राइक ने के फिंगर्ड रहेगा तिक करना सिंकुनाइस करना अभी जो म्यूट होगा चल यह ऐसा चलता है ने नहीं ऐसे आपका साउंड रहेगा मैंने इसको टिप में जैसे मैं बताया है प्रेस करना ने नहीं तोड़ा फिंगर्स पेन होगा तक आपको बजाना है यह आपका पहला स्ट्रिंग होगा सेम चीज करना आपको सेकन स्ट्रिंग बेए अब जितना ऊपर जागा थोड़ा से डिफिकल्ड होता जाएगा आपका फिंगर्स रेंज में लाने के लिए उससे आप क्या कर सकतो हो जो रिस्ट को थोड़ा डाउन करके बजाना यह पार यह इस नहीं है यह इंगल चेंद दिखा देता हो थोड़ा एक बाद जो रिस्ट आपका यहां पे इसको थोड़ा डाउन रखना जिसे यह पार्ट को त्राय करना लिडल फिंगर को आगे लाने के लिए ठीक है और फिंगर्स उठने नीच चाहिए इसको भी आगे लेकी जाएंगे फर्स जरत नहीं थ्रस्ट लो करना सिंक्रोनाइस करना सेम चीज़ आप थर्ड पे करो फोथ पे करो जितना उपर जाओगा आपका थोड़ा सा डिस्कल्टी लेबल बढ़ जागा अभी फोथ में करेंगे तो थोड़ रिस्ट और डाउन कर लेंगे में तरहन करना पहला प्रेक्टिसिंगर फ्रस्ट नहीं तो थोड़ा जाहता प्रैक्टिस कर करेंगे धूरा साटा ठाक्टिसिंगर अवसके थाड़ा प्रैक्तिसिंगर होर्दा जाञास शाहत उंपर तो थेड़ा यह थेवान second लेंगे नियुकर प्रेक्टिस करो जब गिटाप प्ले करो जो अदवन्स प्लेयर जो भी इंटर्मिडेट प्लेयर वो भी एकर सकते हैं जब भी गिटाप प्ले कने से 5-10 मिनिट पहले प्ले फिंगर वाम अप करो आप खत्म अभी सेम चीज़ करें सिक्स्टिंग पे भी देखरो मैं चारो फिंगर रखावा हूं इसका ध्यान रखना ठीक है तो यह आपका पहला एक्सेस इसको प्रैक्टिस करो पहले वन और फू स्टिंग पे ठीक से करना अल्टरेनिक प्रिंग करना फिंगर जैसे मैं बोला हूं ऐसे रखना टिप में प्रेस करना ठीक है तो इसको प्रैक्टिस करो अभी मैं इसको और एक नेक्स इक्सेस बताता हूं उसको बाद में करना पहले इसको ठीक से प्रैक् समस्ट नइंब झाने स्टेपर फिर्ट जरना पड़ताया बरह कर सकता तो थोड़ा से कर सकते हैं फिफ से स्टार्ट करना उसका फर्स पर जाना अब जो सेकंड एक्सेस करेंगा उनोग पहले क्या करेते हैं एक सिंगल पर कर रहे थे अब दो दो स्ट्रिंग इंवर्फ करेंगे मतलब अभी स्टार्ट करेंगे सेकंड स्ट्रिंग से सेम करेंगे फॉर्वर्ड नहीं आपर यहां से बैक जाएंगे वर यहां से बैक जाएंगे सब्सक्राइब इस लाइब जैके डाउं है वहां रहें चीज़ किसे उपर कर सकते हैं रहें यहाँ आपको स्टेच करने में थाऊनगे हो लुड़ारे करना निया ना गलती होगा आप सेकंड की जगए थर्ड स्रिंग पर आ जाओ गए तो उसको बस कंट्रोल करना है प्रैक्टिस करना आपका रहे तो यह पहला कर रहे तो अभी का गगा दो दो स्रिंग करेंगे जाओ सेकंड से स्टाट के इतना भी फर्स जरुदने पर स्लू करना सिंगर रखना पिक करना उड़ गया जब बैक आएंगे तो इंडिजियल रखेंगे ठीक अब ध्यान रखना लाइक बैक आए फर्वर्ड आया चारो सिंगर रहा तो इसको धीर स्लोली प्रैक्टिस करना धीर है ठीक है तो अभी क्या करेंगे इसको फिच से स्टार्ट करने के बाद दो स्कूर्म करेंगे इसको बूक खतika करना और धूशनकर आगे और यह更 और का अगे तो हम्लों क्या क्या करें थी करने के बाद हम लोग सेम चीज फर्स से भी स्टार्ट कर सकते हैं इसको प्राक्टीस करो देखो एक वीक में आपका कितना फायदा आवता है इसको करने के बाद निक्स भाक्या कर सकते हैं त्रॉस है इसको करने के पाद नेख्ट हम लोग क्या कर सकते हैं 3 fçe किसे इप रिकेम आपका निए प department अब इसको करने के बाद नेक्स आएगा आप गेस कर सकते हो क्या करना है विए फोस से स्टाट करना है और यहां पर देखना लेकर से आपको बीना देखे चेंज कर रहा हूं यह सब बेसिक चीज़े इसको ध्यान रखना ठीक है सेम इसको आगे लिए कहाएंगे फोस से बड़ा को यहां पर इतना फॉस्ट भी जरते हैं बड़ा स्लो करना है जितना आपका कंफर्ट कहीं साथ है क्योंकि स्लो से ही आप धिर्रा फॉस्ट कर सकते हो खताम नेक्स सेम शिट से स्टाट करना लास्ट में सिख से स्टाट करेंगे हम लोग यहां से सोचो फिछ स्ट्रिंग फिछ सिख स्टार्ट करें आप आप देखो मेरा ठीक है बस यह दो तिन एक्स चेज़ प्रैक्टिस करो पहले अब नया गिटा लेका है त्यून कर लो स्लो प्रैक्टिस कर अपने आपको टाइम दो उससे आपका डेफिनेटली इंप्रूब हुआ और एक गल्ती जो बिग्नर्स कर सकते जो मैं बताना अब भूल गया क्योंकि एक वीडियो में सारा चीज़े बताना थोड़ मुस्किल रहता है फिल्में बोल रहा हूं जो ग्रिप करते हो आप क्या करना थम से ग्रिप करना कोई कोई मैंने देखा वाई वो थम छोड़के बस ऐसे प्ले करते है बहुत गलत चीज है इसको नही प्ले काना ठीक है और अधियान रखना कि कोई फिक्स टाइम में नहीं रखना कि मेरेको दिन में 5-6 गीटार प्राक्रिक्स करना है घर पर खुले में रखो बैग में नहीं रखना जब भी मन करे आप फ्री हो टीवी देख रहे हो गीटार पकड़लो बजा हो त्यूंकि नय को में पूला आपको हेल्प कर रहा है कि इसके बाद मैं आपको और थड़ा अडवन्स गीटा इक्सेस बताऊंगा जिससे आपका और भी स्ट्रेंज देबल होगा पर बेसिक है कि आप यह पहले ट्राइक करो ठीक है फिर से में रिपीट करता हूं क्या क्या नहीं करना जब स्टार्टिंग जो बता है भीना देखे फिंगर चेंज करना जंप करना है ठीक है तो वही था आज का लेसन आई होप आपको help करें तो मैं इसका नेक्स नेसन बनाओंगा अगर आपको help करें आप comment में बोलना में नेक्स और भी फिंगर एक्सिसेसेजर आपको बताऊंगा तो मैं मिलता हूँ पर नेक्स लेसं पर, thank you for watching.